आप बता सकते हैं विषय क्या था फिलिपियों की पूरी पत्री में, कौन सी मुख्य बात है जो हमने सीखी है? आनंद। और बताइए। हाँ, हमें आनंदित रहना है ना। सो, आ, हमने सीखा है, लंबे समय इसके ऊपर बिताया है, लेकिन जो बातें हमने अब तक सीखी हैं हम उन बातों को आ, एक बार रिवाइज करेंगे और हम ध्यान से देखेंगे क्या-क्या हमने अब तक आ, इसको हमने फिलिप्पियों की पत्री में से सीखा है। सो, पहला भाग में हमने आ, सीखा था स्थानीय कलीसिया का सुंदर जीवन, यह हमने सीखा था। और इसका जो मेन जो टाइटल था, धरती के दुखों में स्वर्ग का आनंद। किस प्रकार हम धरती के दुखों में स्वर्ग का आनंद को हम महसूस कर सकते हैं, किस प्रकार हम स्वर्ग के आनंद में अपने जीवन को जी सकते हैं, ये था। और पहला भाग हमने देखा था स्थानीय कलीसिया का सुंदर जीवन, एक स्थानीय कलीसिया का सुंदर जीवन कैसा होना चाहिए और किस प्रकार वो आ, बनता है। सो पहली बात हमने जो सीखी थी वो ये थी, कलीसिया का अगुवापन एक से अधिक लोगों के पास होना चाहिए। कलीसिया के अंदर एक व्यक्ति एक अगुवा नहीं होता। कलीसिया में आ, का अगुवापन एक से अधिक लोगों के पास होता है। पास्टर हैं, सेवक हैं, प्राचीन हैं, एल्डर हैं, इन एक साथ मिलकर आ, कलीसिया को संभालते हैं। तो कलीसिया का अगुवापन एक से अधिक लोगों के पास होना चाहिए। ये हमने पहले भाग में पहले अध्याय से सीखा था। दूसरी बात जो हमने सीखी थी कि कलीसिया के अगुए मसीह के और कलीसिया के लोगों के दास होते हैं। क्या होते हैं? दास होते हैं। तो आप, आप, आप भरपूरी के साथ में फायदा उठाइए। हम आपकी सेवा के लिए तैयार हैं। कभी भी आप सीखना चाहते हैं, आप प्रार्थना के लिए बुलाना चाहते हैं, आपको मदद चाहिए अपने जीवन के किसी भी संघर्ष में, काउंसलिंग चाहिए, सहायता चाहिए, आप किसी बात को लेकर असमंजसता में हैं, आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो आप आ, हमसे मदद ले सकते हैं आ, प्रभु के वचन के द्वारा। और जो हमारे कलीसिया के अगुए हैं वो आपकी मदद कर, करने के लिए हमेशा तत्पर हैं, हमेशा तैयार हैं। तीसरी बात जो हमने पहले भाग में सीखी थी, कलीसिया के लोग परमेश्वर के पवित्र जन होते हैं। हालेलुया। कलीसिया के लोग परमेश्वर के पवित्र जन होते हैं। पौलुस कलीसिया के लोगों को पवित्र जन कह, कहकर पुकारता है। तो ये ना सोचिए कभी भी कि एक जो पास्टर है, एक पादरी है, कलीसिया के जो मेन अगुए हैं वही पवित्र हैं। जिस प्रकार आप हैं, जिस उसी प्रकार हम भी हैं। जिस प्रकार आप मनुष्य वैसे ही मनुष्य हम में भी, हम भी हैं। तो जिस प्रकार कई बार पाप हम आपसे हो जाते हैं, हमसे भी हो सकते हैं।
सो कभी भी यह ना सोचे कि कलीसिया के जो पादरी लोग हैं, पास्टर लोग हैं, बहुत ज़्यादा पवित्र लोग हैं। हमें पवित्रता में बढ़ते जाना है। उसके लिए प्रभु का वचन हमारी मदद करता है और आप लोगों की प्रार्थनाएं हमारी मदद करती हैं। तो कलीसिया के सिर्फ पास्टर पवित्र जन नहीं है, बल्कि सब लोग परमेश्वर ने ठहराया है। परमेश्वर कहता है कि हम उसके पवित्र जन हैं। और हमने सीखा था कि कलीसिया की देह उसके लोगों, सेवादारों और अगुओं से बनती है। हालेलुया। कलीसिया की देह उसके लोगों से जो कलीसिया के अंदर हैं, परमेश्वर के चुने हुए लोग, और सेवादार जो सेवा करने वाले सभी लोग ही ये अगुओं और अगुओं से बनती है। जो पांचवी बात है हमने सीखी थी, कलीसिया के अगुओं को हमेशा लोगों को आशीष देनी चाहिए, उनके लिए प्रार्थना करनी चाहिए और सेवा करनी चाहिए। जो हमारे अगुए हैं, ये हमारे लिए सोचने की बात है, हम किस प्रकार प्रतिबद्धता के साथ इसमें बढ़ रहे हैं। कलीसिया के अगुओं को हमेशा लोगों को आशीष देनी चाहिए, उनके लिए प्रार्थना करनी चाहिए और उनकी सेवा करनी चाहिए। जो छठी बात सीखी थी, कलीसिया के लोगों को सुसमाचार का सहभागी होना चाहिए। प-, पत्री के अंदर पौलुस कहता है, हम ये सीखते हैं कि कलीसिया के लोगों को सुसमाचार का सहभागी होना चाहिए। सहभागी होने का मतलब क्या है? एक साथ मिलके सुसमाचार की सेवा को आ-, आगे लेके जाना, सहभागी होना है हमें सुसमाचार की सेवा के अंदर। आप कैसे बोलोगे कि मैं किस प्रकार सहभागी हो सकता हूं? मैं नौकरी करता हूं, मैं काम करता हूं, कुछ स्टूडेंट्स बोलेंगे मैं पढ़ाई करता हूं, मैं किस प्रकार सुसमाचार की सेवा में सहभागी हो, हो सकता हूं? आप सुसमाचार की सेवा में सहभागी हो सकते हैं। किस प्रकार हो सकते हैं? मसीह को आप अपने जीवन में से, अपने जीवन में लेकर जाएं जहां आप जाते हैं, और जहां आप मसीह को अपने जीवन में लेकर जाते हैं वहां पर मसीह को प्रदर्शित करें। जहां आप काम करते हैं वहां पर अपने काम को अच्छे तरीके से करने के द्वारा, ईमानदारी से करने के द्वारा, अपने अच्छे व्यवहार के द्वारा, अपने अच्छे समर्पण के द्वारा, अपनी अच्छी अधीनता के द्वारा आप सुसमाचार को वहां पर प्रदर्शित कर रहे हैं। जो पढ़ते हैं बच्चे वो अपने स्कूल में इसी प्रकार अपने जीवन को जिए, एक अच्छा जीवन जिए, एक पवित्र जीवन जिए और पढ़ाई में समर्पित होकर अपने जो अध्यापक है, शिक्षक है, उनके साथ अधीनता का जीवन जीकर आप सुसमाचार को वहां पर प्रदर्शित कर सकते हैं। कलीसिया के सातवीं बात जो सीखी थी, कलीसिया के सदस्यों को सुसमाचार के द्वारा परिपक्व होते जा रहे हैं और पवित्र परिपक्व हो जाएंगे। हमें परिपक्वता की ओर बढ़ना है। ये एक बार में होने वाला काम नहीं है। परिपक्वता में बढ़ते रहने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? क्या आप बता सकते हैं क्या करना पड़ेगा?
अगर हमें मैच्योर होना है प्रभु के वचन में, प्रभु की बातों में, हमें प्रभु के और नज़दीक अगर हम जाना है, परिपक्व हमें होना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? प्रार्थनाएं करनी पड़ेंगी, और क्या करना पड़ेगा? वचन पढ़ना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। और ये एक समय में होने वाली चीज़ नहीं है। हम अपने जीवन भर इसमें उन्नति करते जाएंगे। हमें परिपक्व होते जा रहे हैं और हम परिपक्व होते जाएंगे, सीखते रहेंगे। परिपक्व होने के लिए आपको, हम सबको मेहनत करने की ज़रूरत है, मेहनत करने की ज़रूरत है। बिना मेहनत के हम परिपक्व हो नहीं पाएंगे। मेहनत किस चीज़ की? वचन पढ़ने की। हम वचन पढ़ें, अपने सवालों को लिखें, जो आपको समझ में नहीं आता है आप अपने अगुओं से, हम सबसे पूछ सकते हैं कि इसका क्या मतलब है, इस, इसको क्या, क्यों यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ है। बाइबल पढ़िए, अपने सवालों को लिखिए। जब भी आप, बहुत अच्छा तरीका, जब भी आप पढ़ते हैं जो आपको समझ में ना आए उसको लिखें और पूछें। इस प्रकार आप वचन के ज्ञान में और परिपक्व होते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। और हमारे पास अच्छा मौका है, हमने निक्स के बारे में वीडियो देखा। अगर हमें और मैच्योर होना है प्रभु के वचन में, सीखिए, अपना एडमिशन लीजिए और वचन को सीखिए। हम छः दिन वहाँ पर बिता कर आए हैं। सच में मेरे जीवन का बहुत ही अच्छा समय रहा वो। बहुत ही दो अनुभवी लोगों के द्वारा हमने परमेश्वर के वचन को किस प्रकार प्रचार करना है, प्रचार की विधि क्या है, कैसे एक प्रचार को तैयार करें, वो सीखा। और हमने सीखा कि हम कैसे, किस प्रकार बाइबल को इंटरप्रेट करें, किस प्रकार उसका विवरण करें, किस प्रकार उसकी व्याख्या करें, किस प्रकार हम गलत व्याख्या करने से बच सकते हैं, किस प्रकार हम सही शिक्षा दे सकते हैं, किस प्रकार हमें आ, तैयार करना चाहिए, वो सारी चीज़ें हमने सीखी। और सच में मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो सब सीखने के बाद बाइबल और पढ़ने का मन करता है। हालेलुया। तो मैच्योर होने के लिए, परिपक्व होने के लिए हमें निरंतर मेहनत करने की ज़रूरत है। जो हम टीचर हमें सिखा रहे थे, हम उनके साथ में खाना खाते वक्त बातें कर रहे थे और वो कह रहे थे कि बस बड़ा दुख होता है, मैं ऐसे ऐसे अगुओं को जानता हूँ जो सालों से सेवा कर रहे हैं, लेकिन आ, ना तो उनके जो लोग हैं, विश्वासी लोग, वो आगे पढ़ पाते हैं। कारण ये है क्योंकि वो खुद परिपक्व नहीं है, वचन का ज्ञान उन्हें खुद नहीं है। क्योंकि उसने कारण बताया उन्होंने, कारण ये है कि वो मेहनत नहीं करना चाहते। अगर हमें परिपक्व होना है, कलीसिया के सभी सदस्यों के लिए लागू होता है ये, जितने बच्चे हैं, जितने हमारे बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, जिनको पढ़ना आता है, जिनको पढ़ना नहीं भी आता, हम सबके लिए ये जरूरी है कि हम परमेश्वर के वचन में परिपक्व होते जाएं। हमें मैच्योर होना है और मैंने बताया उसके लिए आपको मेहनत करनी है, मेहनत कीजिए। हम आप लोगों के साथ में खड़े हैं आप लोगों की मदद करने के लिए। भाग एक के अंदर आगे हमने सीखा कलीसिया को के महत्व को समझे। कलीसिया क्या है, कलीसिया का महत्व क्या है। जब हम यहाँ पर इकट्ठा होते हैं क्या महत्व है, कलीसिया के महत्व को समझे।
हालेलुया। कलीसिया परमेश्वर के देह को दर्शाती है। कलीसिया परमेश्वर के द्वारा तैयार की गई है। कई लोग ऐसे इस प्रकार सोचते हैं, हमारे बीच में भी ऐसे लोग पाए जाते हैं जो ये सोचते हैं कि ज़रूरी नहीं है कलीसिया में जाना, हम घर पे भी रह के प्रार्थना कर सकते हैं, हम घर पे रहकर भी आराधना कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है। अगर ऐसा होता तो सच में कहीं पर कलीसिया नहीं होती। कलीसिया का एक महत्व है हमारे आत्मिक जीवन के लिए, प्रभु के साथ बने रहने के लिए, प्रभु में निरंतर आगे बढ़ते रहने के लिए एक कलीसिया का महत्व है। कलीसिया के महत्व को हमें समझना है। कभी भी कलीसिया में आने को लेकर हल्का ना समझें। बोझ के साथ में, प्रार्थनाओं के साथ में, कृतज्ञता के साथ में आइए, स्थानीय कलीसिया का हिस्सा बने। दूसरी बात हमने सीखी थी, हम जो भी विश्वासी, हमें कलीसिया का हिस्सा बनना है। तीसरी बात हमने सीखी, स्थानीय कलीसिया के लिए समर्पित रहें। हालेलुया। समर्पित रहना, हमें किन चीज़ों में समर्पित रह सकते हैं हम? सिखान, सीखने के लिए, कलीसिया के अंदर सेवा के लिए, एक दूसरे की मदद के लिए हम समर्पित रहें। चौथी बात जो हमने सीखी, अपने विश्वास के जीवन को प्रतिदिन बढ़ाने में समर्पित रहें। हालेलुया। हमें विश्वास में बढ़ने की ज़रूरत है। हमारे जीवन में कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे विश्वास को हिला देती हैं। हम हमेशा हमारा विश्वास एक समान नहीं होता, एक स्तर पे नहीं होता। हमें लगातार अगर इसमें बढ़ना है, लगातार हमें इस पर काम करने की ज़रूरत है। और विश्वास में बढ़ना भी आ, एक समय की बात नहीं है। हमें निरंतर उसके लिए प्रार्थनाओं की ज़रूरत है, संगति में बने रहने की ज़रूरत है, प्रार्थ लगातार वचन पढ़ने की ज़रूरत है, प्रभु को खोजने की ज़रूरत है। अपने विश्वासी विश्वास के जीवन को प्रतिदिन बढ़ाने में समर्पित रहिए। जो पांचवी बात है वो सीखिए, कलीसिया के अगुओं का आदर करें और उनके प्रति समर्पित रहें। प्रकाशित वाक्य में ऐसे लिखा है कि भेड़ों को अपने अगुओं के अधीन रहना है। बाइबल ये सिखाती है, अपने अगुओं का आदर करें और उनके प्रति समर्पित रहें, उनकी बातों को सुने, आज्ञाओं को माने। सोचकर देखिए, जो बातें हम सिखाते हैं, जो भी चीज़ें हम आपको सलाह देते हैं, उसमें पर्सनली हमारा कोई वो नहीं होता। हम चाहते हैं कि आप लोग बढ़ें, आप लोग सीखें, आप लोगों का आत्मिक जीवन में उन्नति हो, आप लोग अपने परिवार में मसीह को प्रदर्शित करें, अपने जीवन में आप मसीह को प्रदर्शित करें। समर्पित रहें और आदर करें अपने कलीसिया के अगुओं का। छठवीं बात, कलीसिया के साथ काम करके सुसमाचार के सहभागी बने। काम करिए कलीसिया के साथ में मिलके, सुसमाचार के फैलाने में सहभागी बने।
मैंने बताया था किस प्रकार हम बन सकते हैं। सातवीं बात हमने सीखी थी, विश्वास रखें प्रभु आपके जीवन में काम कर रहा है और वह आपको वह आपको बनाएगा जो वह बनाना चाहता है। हालेलुया। विश्वास करें प्रभु आपके जीवन में काम कर रहा है और वह आपको बनाएगा जो वह बनाना चाहता है। इसके लिए भी समर्पण की ज़रूरत है। अगर हमें, हम प्रार्थनाएं करते हैं, प्रभु मुझे, प्रभु तू मुझे अपने जैसा बना, प्रभु तेरे गुण तेरे चरित्र मेरी ज़िंदगी में हो, प्रभु मेरी बोली तेरे जैसी हो, प्रभु जैसे काम तू अद्भुत करता था वैसे भी मेरे द्वारा तू कर। हम इस प्रकार प्रार्थना करते हैं। समर्पित रहना है प्रभु के प्रति, प्रभु के सामने, तभी हम वो बन पाएंगे जो वो हमें बनाना चाहता है। प्रभु किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं करता। जब हम उसके हाथ में अपने आप को उस दे देते हैं और उसको काम करने की अनुमति जब देते हैं, तब परमेश्वर का आत्मा हमारी ज़िंदगियों में काम करता है। भाग दो में हम सीखा था एक दूसरे के साथ यीशु समान व्यवहार करना, यीशु के जैसा व्यवहार करना आपस में एक दूसरे के साथ। हमने सीखा था दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करें, दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करें। हमारा व्यवहार किस प्रकार है एक दूसरे के साथ में हमें देखना चाहिए। एक दूसरे के साथ हमें, अगर हमें यीशु के समान एक दूसरे के साथ व्यवहार करना है तो हमें चेक करना है हम किस प्रकार पेश आते हैं लोगों के साथ में, किस प्रकार हमारा एटीट्यूड है, किस प्रकार हमारा जीवन है। दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार हमें करना है, ये मसीह का गुण है। कैसे हम एक दूसरे के साथ अच्छा व्यवहार कैसे कर सकते हैं? पहली बात हम सीखते हैं, हम दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार कैसे कर सकते हैं। दूसरों के साथ अच्छा अच्छा व्यवहार तभी कर सकते हैं जब हम मसीह के साथ जुड़े हुए हैं, उसके प्रेम से भरे हुए हैं और आत्मा में चल रहे हैं। हालेलुया। एक दूसरे के साथ अच्छा व्यवहार कैसे कर सकते हैं? दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार तभी कर सकते हैं जब हम मसीह के साथ जुड़े हुए हैं। हमें सामर्थ्य चाहिए अच्छा व्यवहार करने के लिए भी। हमारे अंदर इतना स्वार्थ है सच में कि हम कब नहीं कर पाते अच्छा व्यवहार किसी के साथ में, लेकिन हमें अगर अच्छा व्यवहार करना है तो हमें मसीह के साथ जुड़े रहना है, मसीह के साथ जुड़े रहना है, उसके प्रेम से हमें भरते जाना है और आत्मा में हमें चलना है। हालेलुया। तभी हमारे अंदर वो नम्रता, वो दीनता आती है एक दूसरे के साथ अच्छा व्यवहार करने की। ओके, दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करना कैसा होता है, किस प्रकार, कैसे हम दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करना कैसा दिखता है? तो हमने पहली बात सीखी थी, स्वार्थी ना होना। हम स्वार्थी ना हो, हमारे अंदर स्वार्थ ना हो, तभी हम एक दूसरे के साथ अच्छा व्यवहार कर सकते हैं। घमंडी ना होना। और तीसरी बात सीखी थी, दूसरों को अपने से अधिक मूल्यवान समझना।
मुश्किल लगता है, लेकिन उस बात को याद रखिए जो हमने पहले सीखी कि हम मसीह के साथ जुड़े, अगर जुड़े हुए हैं, उसके प्रेम से भरे हुए हैं और उसकी आत्मा में, पवित्र आत्मा में होके चल रहे हैं, तभी हमारा व्यवहार इस प्रकार का हो सकता है। हम स्वार्थ को अपने जीवन से निकाल सकेंगे, हम घमंडी ना होके हम अपने आप को नम्र कर सकेंगे, दीन कर सकेंगे। घमंड जो एक स्वाभाविक चीज़ है, स्वाभाविक चीज़ हर किसी के अंदर देखने को मिल सकता है, एक छोटे बच्चे से लेकर एक बहुत बड़ी उम्र के बुजुर्ग के अंदर तक स्वाभाविक चीज़ है, लेकिन हमें इससे बचने की ज़रूरत है। दूसरों को अपने से अधिक मूल्यवान समझना। चौथी बात जो थी वो दूसरों के साथ यीशु जैसा व्यवहार करना। हालेलुया। यीशु के हम वचन में ऐसे लिखा हुआ है कि उसने हमें नमूना दिया है। क्या दिया है? नमूना बना दिया है कि उसको अपना आदर्श बना लें, हम उसको अपना आदर्श बना लें। आदर्श क्या होता है? जिसको देखकर हम सीखते हैं, जो हमारे लिए एक आ, उदाहरण बनता है कि मुझे ऐसा बनना है। अगर अगर हमें इस प्रकार का जीवन जीना है तो हमें निरंतर प्रभु यीशु मसीह के ऊपर अपनी नज़रों को लगाए रखना है। उसका चरित्र कैसा है, उसका बोलने का तरीका कैसा था, उसका स्वभाव कैसा है, हमें देखने की ज़रूरत है। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह के चरित्र को निहारते रहें, देखिए उसके वचन के अंदर हम प्रभु को देखते हैं। हालेलुया। भाग दो के अंदर तीसरी बात जो हमने सीखी थी, दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करने पर परमेश्वर हमें क्या इनाम देंगे। हमें इनाम भी मिलता है जब हम एक दूसरे के साथ मसीह के जैसा व्यवहार करते हैं, आपसी प्रेम को दर्शाते हैं, तब परमेश्वर हमें इनाम भी देते हैं। वह हमें सही समय पर ऊंचा उठाएंगे। हालेलुया। वह हमें सही समय पर ऊंचा उठाएंगे। प्रभु के सामने दीन बनो, वह तुम्हें ऊंचा उठाएगा। पहला पतरस पाँच उसका छह पद में इस प्रकार लिखा हुआ है। अब हम तीसरे भाग की ओर जाएंगे। तीसरे भाग के अंदर हमने सीखा था सिर्फ मसीह में, सिर्फ मसीह के लिए। हालेलुया। आप लोगों को किसी को याद भी है ये सारी बातें? सिर्फ मसीह में, सिर्फ मसीह के लिए। इस भाग में हमने सीखा था दुखों के समय में प्रभु में आनंदित रहना हमारा आदेश है। हमें आदेश दिया गया है, हमारे जीवन के दुखों में हमें प्रभु में आनंदित रहना है। हालेलुया। वो आनंद, दुख के अंदर आनंद मनाना स्वाभाविक बात नहीं लगती, थोड़ा विपरीत लगता है कि जब हम दुखी हैं तो आनंद हम किस प्रकार मना सकते हैं। लेकिन पौलुस जेल के अंदर है, जेल के अंदर से वो इस पत्री को लिख रहा है और आनंद की बात करता है। एक जेल में रहने वाला व्यक्ति हमेशा एक ही बात सोचता है कि कब मैं यहाँ से निकलूंगा, कब मैं यहाँ से निकलूंगा। वो इस प्रकार की बातें सोचता है। लेकिन हम उसके जीवन से सीखते हैं कि किस प्रकार हम दुखों में आनंदित हम रह सकते हैं।
ये हमारे लिए आदेश है कि हम दुखों के समय प्रभु में आनंदित रहें। इस आदेश को पूरा करने का साहस तभी आएगा जब मसीह हमारा सब कुछ है, हमारी प्राथमिकता है, हमारा पहला प्यार है और हमारी सबसे बड़ी इच्छा है। हालेलुया। किस प्रकार दुखों में हम आनंदित हो सकते हैं? जब मसीह हमारा सब कुछ है। इस संसार का धन नहीं, इस संसार का जो आ, रोशनी है, जो संसार के अंदर जो चमक धमक है वो नहीं, जब मसीह हमारा सब कुछ है और वही हमारी प्राथमिकता है। हम देखना चाहिए हमारे जीवन में हम किस चीज को प्राथमिक रखते हैं, हमारी प्राथमिकता क्या है, क्या है हमारी प्राथमिकता, हमारा पहला प्यार क्या है, कौन है। वचन इस प्रकार भी कहता है, अगर तुम मुझसे ज्यादा अपने घर, अपने परिवार, अपने बीवी बच्चों, खेत खलिहानों, अपने धन से अगर तुम मुझसे बढ़कर प्यार करते हो तो तुम मेरे लायक नहीं हो। अगर मसीह हमारा पहला प्यार है और हमारी सबसे बड़ी इच्छा है, हालेलुया, तभी हम दुखों के अंदर प्रभु के आनंद को देख सकते हैं। जो आगे सीखा, जो मूलभूत बातें हम पहले से जानते हैं, हमें बार-बार उन्हें अपने आप को याद दिलवाना है। मूलभूत बातें, सुसमाचार, परमेश्वर का वचन, परमेश्वर की आज्ञाएं, जो बुनियादी बातें जो हैं, हमें अपने आप को बार-बार याद दिलाना चाहिए। ये नहीं कि बस ये चीज़ मैंने सीख ली, अब इसके ऊपर ज़्यादा गौर करने की ज़रूरत नहीं है। बाइबल बार-बार मसीह के बारे में, मसीह के प्रेम के बारे में, मसीह के बलिदान के बारे में बार-बार बात करती है। हमें बार-बार अपने आप को उन मूलभूत बुनियादी बातों को हमें अपने आप को याद दिलाना है। उन्हें याद करने से क्या होगा? उन्हें याद करने से हम शैतान के झूठ से बच सकते हैं। शैतान जो प्रतिदिन हमारे पीछे रहता है एक उद्देश्य के साथ कि वो हमें परमेश्वर से दूर करे और हमें गिरा दे, हमें नष्ट कर दे। हम उसके झूठ से बच सकते हैं। हम मसीह के द्वारा, मसीह में और मसीह के लिए बचाए गए हैं और हमारी धार्मिकता और भले कार्यों से नहीं। कभी भी ये ना सोचे कि मैं, मेरे अंदर कुछ खासियत थी, मेरे अंदर कुछ काबिलियत थी, मेरे अंदर कुछ अच्छाई थी, इसलिए मसीह प्रभु ने मुझे चुन लिया। नहीं, काबिलियत हमारे अंदर आज भी नहीं है, चाहे हम कितने भी साल से विश्वास में क्यों ना हो। आज भी अगर आप हम अपने जीवन को ध्यान से देखें, गौर से देखें, तो सच में हमारे जीवन में ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं।
जो अच्छी नहीं है, जिन्हें देखकर आपको बड़ी हैरानी होगी, लेकिन परमेश्वर का अनुग्रह है, परमेश्वर का प्रेम है जो हमें निरंतर उसमें बने रहने के लिए और आगे बढ़ते रहने के लिए और उन चीज़ों से जो अनुचित है उनसे निकलने में हमारी मदद करता है। तो उसने हमें चुना है मसीह में, मसीह के लिए हम बचाए गए हैं और हमारी धार्मिकता और भले कार्यों से नहीं बचाए गए हैं। हमारे कर्म ऐसे नहीं थे जिसके हम ये कह सके कि मेरे अंदर ये खूबी थी, मेरे काम अच्छे थे। नहीं, वचन साफ साफ कहता है हमारे भले काम जो हैं वो मैले चिथड़े के समान हैं, एक गंदे चिथड़े के समान हैं। तो कर्म के आधार पर हमने नहीं बचाया, अनुग्रह के द्वारा विश्वास से हमारा उद्धार हुआ है। मसीह को ज़्यादा बेहतर और गहराई से जानना हमारे जीवन का एकमात्र उद्देश्य होना चाहिए। मसीह को ज़्यादा बेहतर और गहराई से जानना हमारे जीवन का एकमात्र उद्देश्य होना चाहिए। क्या हमारा ये उद्देश्य है? अपने आप से हम पूछ सकते हैं, क्या मैं मसीह को जान रहा हूँ? क्या मैं, ये एक बार का प्रोसेस नहीं है, लगातार जीवन भर हमें प्रभु को जानते रहना है, बेहतर तरीके से जानना है, गहराई से जानना है, और हमारा जीवन का एकमात्र उद्देश्य यही होना चाहिए। जो परिपक्व है वह मसीह को जानने के उद्देश्य की ओर मेहनत से बढ़ते और दौड़ते जाते हैं। हालेलुया। भाग चार में हम पहुंच चुके हैं और इसमें हमने सीखा था हमारा व्यवहारिक जीवन, एक विश्वासी का व्यवहारिक जीवन किस प्रकार का होना चाहिए। हमने चार में, भाग चार में देखा प्रभु में हमें पक्के बने रहना है, स्थिर बने रहने के लिए पौलुस कहता है हमें प्रभु में पक्के बने रहना है। और हम उस अध्याय में देखते हैं चार के अंदर कि कलीसिया के अंदर बहुत गड़बड़ी वहाँ पर थी, लोगों के अंदर आपसी मतभेद थे, आपसी आपसी झगड़े थे, जो कि कलीसिया के लिए, कलीसिया में फूट के कारण बन रहे थे। पौलुस उनको सिखाता है और क्या कहता है, एक मन रहने के लिए और एकता रखने के लिए उनको कहता है कि वो आपस में एक मन रहे, एक आपस में एकता को रखें ताकि कलीसिया के अंदर गड़बड़ी ना हो। भाग इस भाग चार में तीसरी बात जो सीखी थी, आनंदित रहना, चिंता न करना, बल्कि धन्यवाद के साथ हमें प्रार्थना करनी है। ये हमें हमने सीखा था। अच्छी बातों को सोचना, हमें अच्छी बातों को सोचना है ताकि हम बाहरी जो बातें हैं जो हमें गिराने की फिराक में रहती हैं, जो हमें अंदर से अशुद्ध करती हैं, हम उन बातों से हम बच सकें। अच्छी बातों को हमें सोचना है। भाग चार अध्याय में एक बड़ी लिस्ट वहाँ पर दी हुई है, हम निकाल सकते हैं, देख सकते हैं। आठ में लिखा है, अतः हे भाइयों, जो जो बातें सत्य हैं, जो जो बातें आदरणीय हैं, जो जो बातें न्याय संगत है, जो जो बातें पवित्र है, जो जो बातें मनोहर हैं और जो जो बातें मनभावनी हैं, अर्थात जो जो उत्तम तथा प्रशंसनीय प्रशंसनीय गुण हैं, उन्हीं का ध्यान किया करो। जो कुछ तूने मुझसे सीखा है, ग्रहण किया, सुना और मुझ में देखा है, उन्हीं का अनुकरण करो और परमेश्वर जो शांति का स्रोत है तुम्हारे साथ में रहेगा। अच्छी बातों को हमें सोचना है, लेकिन अच्छी बातों को सोचने के लिए हमें अपने जीवन में कुछ चीज़ों को ध्यान में भी देना है। संगति की ओर देखें, हम संगति हमारी किस प्रकार की है, हम किस प्रकार के लोगों के बीच में बैठते हैं, किस प्रकार के बातों को हम एंजॉय करते हैं, किस प्रकार की बातें हमें खुशी देती हैं, हमें ध्यान से देखना है। अच्छी बातों को सीखने सोचने के लिए हमें अच्छे लोगों के बीच में रहने की ज़रूरत है, अच्छी किताबों को पढ़ने की ज़रूरत है। और किस प्रकार हम सीख सकते हैं? जो प्रभु के वचन से हम सीखते हैं, उन शिक्षाओं पर चलने के द्वारा हम एक अच्छे जो विश्वासी का जीवन को जी सकते हैं। भाग पाँच में चलते हैं और इसमें हमने सीखा था अगुए हमारे लिए, पर अगुओं के लिए कौन। परमेश्वर ने हमें अगुए दिए हैं, वो हमारे लिए हैं, कलीसिया के लिए हैं, आप लोगों की सेवा के लिए हैं, लेकिन कलीसिया के लिए, अगुओं के लिए कौन? एक भाई सुबह बोल रहे थे, उन्होंने इस बात को उन्होंने बोला वहाँ पर कि मैंने सीखा कि हमें अपने अगुओं की चिंता करनी चाहिए। कई बार हम सोचते हैं कि जो अगुए हैं वो तो सुपरमैन हैं, बहुत शक्तिशाली हैं, बहुत स्ट्रोंग हैं। जिस प्रकार दुख, पीड़ा, समस्याएं आपके जीवन में होती हैं, उस प्रकार हमारे जीवन में भी होती हैं। हमें भी ज़रूरत है कि हमें भी कोई हो सांत्वना देने, सांत्वना देने के लिए, हिम्मत देने के लिए, हमारे साथ खड़े होने के लिए। कलीसिया के लिए अगुए हैं, लेकिन अगुओं के लिए कौन है? हमने इस अध्याय में सीखा था अपने अगुओं की चिंता करें। यहाँ पर जो बात की गई है वो कलीसिया जो अपने अगुओं को धन के द्वारा उनकी मदद करने के बारे में यहाँ पर बात की गई है। कुलुस्सी की कलीसिया वो कलीसिया थी जो पौलुस की मदद किया करती थी, उसके लिए पैसा, धन उसके लिए भेजा करती थी ताकि वो अपनी ज़रूरत की चीज़ों को खरीद सके, जो ट्रैवल वो करता था, सफ़र जो करता था उसमें उसकी मदद हो सके, वो खाना खा सके और भी जो ज़रूरत है उसकी पूरी हो सके। धन को के द्वारा मदद करने के लिए वहाँ पर बात हो रही है। जब हम धन के द्वारा और अपने शब्दों के द्वारा, सांत्वना के द्वारा, उनसे मिलने के द्वारा जब हम उनकी चिंत उनके प्रति अपनी चिंता को व्यक्त करते हैं, तब क्या होता है? वहाँ पर लिखा है, सोलह से पढ़ते हैं, इस प्रकार थिस्सलुनीकियों के में भी तुमने मेरी सहायता के लिए एक बार नहीं वने वरन अनेक बार दान भेजे। यह बात नहीं कि मैं दान चाहता हूँ, वरन ऐसा फल चाहता हूँ जो तुम्हारे लाभ के लिए बढ़ता जाए। मेरे पास सब कुछ है और बहुतायत से है। तुमने इपफ्रुदीतुस के हाथ से जो दान भेजा उसे पाकर मैं संतुष्ट हूँ। वह तो मनमोहक सुगंध और ग्रहण योग्य बलिदान है जिससे परमेश्वर प्रसन्न होता है। हालेलुया। वचन में यह भी लिखा है कि जो आपको सिखाने वाले हैं, आपको अपनी जो भली वस्तुओं में उसको सहभागी बनाना है, उसको डबल आदर देना आ, देने के बारे में बाइबल बताती है कि हमें डबल आदर अपने अगुओं को देना चाहिए। जब हम इस प्रकार का जीवन जीते अपने अगुओं के प्रति हम चिंता को व्यक्त करते हैं, पौलुस आके यहाँ पर सिखाता है कि क्या होता है इस प्रकार जब हम चलते हैं अपने जीवन में, इससे परमेश्वर प्रसन्न होते हैं। यहाँ पे देने के बारे में लिखा हुआ है, उन्होंने दान भेजा। ये कहता है, क्या कहता है? वह तो मनमोहक सुगंध और ग्रहण योग्य बलिदान है जिससे परमेश्वर प्रसन्न होता है। हालेलुया। जब हम देते हैं परमेश्वर को वो बात भाती है, अच्छी लगती है। और तीसरी बात हमें सीखी थी, इसके लिए परमेश्वर हमें आशीषित करेंगे। हालेलुया। उन्नीस में लिखा है, मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है, तुम्हारी प्रत्येक आवश्यकता को पूरी करेगा। हालेलुया। जब हम अपने हाथ को बढ़ाते हैं, अपने अगुओं के लिए तैयार रहते हैं, धन के द्वारा किसी भी तरीके से मदद जब हम करते हैं, तो वचन में लिखा हुआ है कि हम परमेश्वर की ओर से आशीषित होंगे, परमेश्वर हमें भी आशीष देगा। हालेलुया। इन सब बातों को हमने इस पूरी पत्री के द्वारा सीखा है और उम्मीद करते हैं कि परमेश्वर की आशीष आपने ज़रूर अपने जीवन में महसूस की होगी और बहुत सी नई बातों को आपने अपने जीवन में सीखा होगा। ये समय है कि हम प्रार्थना में जाएंगे।